चंद्रयान 3 चंद्रबा के दक्षिनी दुरूफ पर लैंड करेगा रूस के लूना 25 मिशन की क्रैश लाइनिंग के बाद से बता दे कि दुनिया की नजर अब भारत पर है हाला कि आखिर के 17 मिनट 32 से के टेरर से नपटने के लिए इस रो इस बार पूरी तयार है रिपॉर्ट देखें मिशन चंद्रयांतीन लगातार अपनी मंजिल की तरफ आगे बढ़ रहा है देश वासी उसपल का बेसबरी से इंतिजार कर रहे हैं जब चंद्रयांतीन को 23 अगस्त को शाम 6 बचकर 4 मिनट पर 25 किलो मीटर की उचाई से लैंड कराने की कोशिश की जाएगी जाहिर है विक्रम और प्रग्यान पर देश ही नहीं दुनिया की नजरें लगी हुई है इसरों के मुताबिक चंद्रयां दो मिशन के और्बिटर और चंद्रयां तीन के लैंडर के बीच संपर्क स्थापित हो गया है टूवे कमिनिकेशन के होने के बाद और्बिटर ने लैंडर से कहा स्वागत है दोस्त हलांकि अभी तक सब कुछ सामानने है फिर भी चंदरयान 3 के लैंडिंग मॉडियूल का लैंडर विक्रम आखरी वक्त में किसी भी गड़बड़ी में बिना हडबड़ी के सफल होने के लिए तैयार है प्रोपल्शर मॉडियूल तो चंदर की कक्सा में गुमता रहेगा और साथ में उसके साथ जो लैंडर मॉडियूल है जिसको कि हम सॉफ्ट लैंडिंग कराने की कोशिस कर रहे हैं तो वो 17 अगस को लगभग 157 by 167 किलोमीटर की कक्सा में था वो अभी 113 by 113 की और्बिट में गुम रहे है और उसको 100 by 30 किलोमीटर की और्बिट में जाने के बाद 23 अगस को 30 किलोमीटर की उच्चाई से वो नीचे की और प्रायन करेगा इस रो के मुताबिक इस वक्त मिशन का लैंडर मौडियूल चांद से न्यूनितम 25 किलोमीटर ही दूर है चंद्रमा के लगा तार चक्कर लगा रहा है लेकिन आकरी के 17 मिनट 32 सेकंड के टेरर से निपठने के लिए इस रो इस बार पूरी तरह तैयार है क्योंकि यही वो आकरी 17 मिनट 32 सेकंड होंगे जब लैंडर और रोवर को इस रो के कंट्रोल रूम से कोई कमांड नहीं दी जा सकेगी 17 मिनिट सोब टेरर जिसको प्रकार जो हमारे लिए क्रिटिकल या बाया वक कह सकते हैं वो है क्योंकि उसमें कोई भी गल्ती की संभावना भी रहती है जैसा कि आपको पता है कि यहां बेठे बेठे हम पूरा वो कर रहे हैं लैंडर को नीचे उतारने का तो उसमें कई अगर कुछ तूटी रह गई हो जो कि ऐसी संभावना काफी कम है बट फिर भी स्पेस अखेर इसकी बिजनेस है तो उसमें कुछ हम कहने से कोई भी सिस्टम में अगर माल फंक्शनिंग होता है कुछ और प्रॉब्लेम डेवलोप होता है बट इस वार हमने यह द्यान रखा है कि हमारा जो डिजाइन है वो पूरा फेलियर को द्यान में रखी किया गया है लैंडर विक्रम को अपनी सुरक्षित और सफल सौफ लैंडिंग के लिए खुद ही कुछ काम करने होंगे यानि लैंडिंग के आखरी 17 मिनट 32 सेकिंड के वक्त सारी जिम्मेदारी लैंडर विक्रम के कंधों पर होगी इस समय सही उँचाई सही मात्रा में फ्यूल का इस्तिमाल लैंडिंग के लिए करना होगा चंद्रमा पर सफलता पूर्वक लैंडिंग करने के दो घंटे बाद प्रग्यान रोवर विक्रम लैंडर से बाहर निकलेगा और चांद की सते पर जानकारी जुटाएगा लैंडिंग के दोरान बड़ी मात्रा में उड़ने वाली धूल के कारण सेंसर भ्रमित हो सकते हैं इसलिए प्रग्यान रोवर दो घंटे बाद विक्रम लैंडर से बाहर निकलेगा चांद पर किसी भी तरहा का GPS नहीं होता है इस थिती में अंतरिक्षियान किसी सतह पर उतरने के लिए सैटलाइट नेट्वर्क पर भरोसा नहीं कर सकते हैं इसका सीधा आर्थ है कि विक्रम लैंडर को खुद से ही सभी चीजों की गणना करते हुए सौफ्ट लैंडिंग करनी होगी दरसल लैंडिंग से पहले 384,400 किलो मीटर की मुश्किल यात्रा को भी समझना जरूरी है इतनी लंबी यात्रा के दौरान कहीं भी मशीन के असफल होने की संभावनाएं बनी रहती है एक वज़े ये भी है कि पृत्वी पर वापस लोटते वक्त अंतरिक्ष यान ग्रह के घने वातावरन पर निर्भर रह सकता है यानि इसकी मदद से यान को जरूरी घर्शन मिलता है और वह सुरक्षित तरीके से उतर सकता है ऐसे में चांद पर लैंडिंग के वक्त प्रोपल्शन सिस्टम ही यान की मदद करता है अगर आसान भाशा में समझें तो यान को अपने साथ काफी इंधन ले जाना होगा ताकि वह लैंडिंग के दौरान रफ्तार को कम कर सके इसरों के मुताबिक चंदरयान 3 की सौफ्ट लैंडिंग के दौरान सबसे एहम चीज अंतरिक्ष्यान की दिशा होगी दरसल लैंडिंग प्रक्रिया की शिरुवात में अभी इसकी स्पीड करीब 1.68 किलो मीटर प्रति सेकिंड है जो और कम होगी जाहिर है अब सब की नजरें 23 अगस्त पर टिकी है जब भारत चांद पर कदम रखने के साथ ही नया इतिहास लिखेगा बिरो रिपोर्ट जी मीडिया